हेलो दोस्त, welcome back to my YouTube channel. आप लोग का एक बार फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel Pooja house poultry farm में एक और नए वीडियो के साथ। दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, जहां भी होंगे स्वस्थ होंगे, अपने अपने घरों में अपने अपने परिवारों के साथ बहुत खुश होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सातवें दिन का वैक्सीनेशन के बारे में। सातवें दिन के चूजे को किस तरह से वैक्सीनेशन किया जाता है और कौन सा वैक्सीनेशन किया जाता है। इससे पहले हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि जो भी हम वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, चलिए देर न करते हुए बढ़ते हैं अब हम इस वीडियो में आगे और देते हैं आप लोग को आगे की जानकारी। दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं कि ये जो हमारे सोनाली चिक्स है आज सात दिन का हो चुका है और इन लोग का जितना पानी का डब्बा था वो पानी का डिब्बा हम हटा दिए हैं। मेरा फार्म में एक भी पानी का डब्बा नहीं है। दोस्तों, वैक्सीन देने से दो घंटा पहले पानी का जो डब्बा होता है वो हटा देना चाहिए। पानी का डब्बा हटाने से ये होता है कि जो भी हमारे चिक्स रहता है वो चिक्स बहुत ज़्यादा प्यास जाता है, उन लोग को जोड़ों से प्यास लगा हुआ रहता है। और जब भी हम पानी देते हैं वैक्सीन वाला तो इन लोग प्यास लगने के कारण बहुत टूट कर पानी पर पड़ता है पानी पीने के लिए। प्यास लगने के कारण ये लोग बहुत जल्दी जल्दी पानी पीता है, बहुत तेज़ी से पीता है और हमारे जो चिक्स है उसका अच्छे से वैक्सीनेशन हो जाता है। दोस्तों, वैक्सीन लेने के लिए आप मार्केट जाते हैं तो जहां से आप वैक्सीन ले रहे हैं वहां पर ध्यान ज़रूर दें कि जो आपको वैक्सीन दुकान वाला दे रहा है तो वो फ्रिज या बर्फ़ से निकाल के दे रहा है या ऐसे ही किसी जगह से उठा कर दे रहा है। दोस्तों, अगर फ्रिज से या बर्फ़ से निकाल कर अच्छे तरह से पैकिंग करके देगा तो वो वैक्सीन आपके मुर्गियों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, वो वैक्सीन फ़ायदा करेगा। अगर किसी अलग जगह से उठा कर दे दे रहा है तो वो वैक्सीन बिल्कुल काम नहीं आएगा। दोस्तों, हम एक बाल्टी में पानी लिए हैं दस लीटर, क्योंकि रात का समय है और मुर्गियाँ जो है चिक्स ज़्यादा पानी पिएगी सब नहीं, तो वैक्सीन का पानी ज़्यादा करके कम ही पानी में बनाना चाहिए वैक्सीन, ताकि हमारी जो मुर्गियाँ है तो जल्दी से पानी पीकर ख़त्म कर दे। तो आप देख सकते हैं कि जितना भी बर्तन है वो हम धो कर डब्बा रखे हुए हैं चिक्स को वैक्सीन देने के लिए।
दोस्तों, रात का नौ बज रहा है और हम बना रहे हैं अपने चिक्स के लिए वैक्सीन। दोस्तों, रात में वैक्सीन देने से होता है कि एक तो रात में गर्मी कम करता है, धूप नहीं उगता है और हमारे जो चिक्स है तो उन लोग के लिए रात में वैक्सीन करना बहुत अच्छा होता है, क्योंकि जो वैक्सीन का बैक्टीरिया होता है वो ज़्यादा करके ठंडा पानी में और ठंडे में जीवित रहता है और हमारे मुर्गियों के लिए, हमारे चिक्स के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो इसलिए वैक्सीन हम जब भी करते हैं रात में ही करते हैं और बहुत सक्सेसफुल होता है। आप देख सकते हैं कि जो वैक्सीन का पानी हम बना रहे हैं वो हल्के हाथ से मिला रहे हैं। तो दोस्तों, हमारा वैक्सीन का पानी बनकर हो गया है तैयार और चलिए अब हम डब्बा में लगा लेते हैं और लगाकर अपने मुर्गियों को फार, फार्म में दे देते हैं वैक्सीन का पानी पीने के लिए। तो आप देख सकते हैं कि जितना भी वैक्सीन का पानी था हम सारे पानी को डब्बा में लगा लिए और चलिए अब चलते हैं फार्म में। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि जो वैक्सीन का पानी हम बनाए थे वो सारा पानी ले आकर हम अपने फार्म में लगा दिए हैं चिक्स को पीने के लिए। और हमारे जो चिक्स है पानी पीने के लिए अब देख सकते हैं कि पानी के पास इकट्ठा हो भी गया है। कोई कोई डिब्बे के पास एक नहीं चिक्स अभी पहुंचा है, क्योंकि यहाँ हम खड़ी हैं तो चिक्स डर के वजह से डिब्बे के पास नहीं पहुंच रहा है। बाकी के जगह पानी लगाया हुआ है तो आप देख सकते हैं कि पीने के लिए धीरे धीरे सब इकट्ठा हो रहा है पानी। दोस्तों, पानी लगाने के बाद अपने फार्म में आप हर चार मिनट पे थोड़ा घूम कर अपने जो चिक्स है उसको थोड़ा दौड़ा दीजिए। दौड़ाने से ये होता है कि जो चिक्स बैठा हुआ रहता है, वैक्सीन का पानी नहीं पिया हुआ रहता है, वो भी चिक्स दौड़ने के कारण उसको प्यास लग जाता है और उठकर पानी पीने लगता है। तो ऐसे में हमारे सारे चिक्स को वैक्सीनेशन पूरे अच्छी तरह से हो जाता है। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में और एक नए जानकारी के साथ।